हमारे प्यारे देश्वासियों और कांग्रेस के जंबाज साथियों आज हम सब 137 साल पुरानी अपनी कांग्रेस का स्ताफना दिवास पूरे देश में बड़े व्यापक रूफ से मना रहे हैं कांग्रेस केवल एक राजनीतिक पार्टी का ही नाम नहीं है बलकि एक अंदोलन का नाम है कांग्रेस की स्ताफना किन परिस्थितियों में हुई या मुझे बताने की जरूरत नहीं है अजादी के अंदोलन ने कांग्रेस और उसके तमाम निताओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया संगहर्श किया जेलों में कतूर यतनाय जेली और बहुत से धेशबक्तों ने अपने परानों तक का बालिदान किया तब जाकर कहीं हमें अजादी मिली अजादी के बाद हमें जो भारत मिला उसकी कलपना करना कथिन है लेकिन हमारे महाम निताओं ने बड़ी सूजबूज और दृर निश्चे के साथ भारत के नवनिर्मान की एक मजबूत बुनियाद रखी जिस पर चल कर हमने एक सशक्त भारत करी किया एक ऐसा भारत जिसमें सभी देशवासियों के अधिकारों और हितों का ध्यान रखा हिया जिन लोगों ने अजादी के अंदोलन में भगिदारी नहीं की वे इसकी किमत कभी नहीं समझ सकते आज भारत की उस मजबूत बुनियाद को कमजोर करने का हर संभाव प्रयास किया जा रहा है इतिहास को जुटलाया जा रहा है हमारी विरासत गंगजामुनी संस्कृति को मिताने की नापाक कोशिश हो रही है देश का आमनागरिक असुरक्षित और भैभीट महसूस कर रहा है लोगतंत्र और संभिदान को दर किनार कर ताना शही चलाई जा रही है ऐसे वक्त में कंग्रेस चुप नहीं रह सकती देश की विरासत को किसी को भी नश्ट करने की इजाज़त नहीं देगी आम जन्न मानस के लिए लोगतंत्र की रक्षा के लिए देश विरोदी समाज विरोदी साजिसों के किलाब हर संगर्ष करेगी हर कुर्बानी देगी आज के इस एठिहासिक आफसर पर एक एक कंगर्ष जन को यहीं संकल्प लेना है और कंगर्ष संगतान को मजबूट बनाना है इनी शब्दों के साथ आप सभी को कंगर्ष ठापना दिवास पर और आने वाले नववर्ष की हार दिख बदाई और शुब काम में जय हिंद जय कंगर्ष